लंबी समय तक के लिए 36 गड़ एक्स्प्रेस संहित कई रेल गाडियों को रेलवे ने बंद कर दिया है इसके कारण कोर्बा छेत्र के नागरिक परिशान है राजस्व मंत्री जैसिंग अगरवाल ने इस मसले पर बिलास्पूर में बैठकी बंद ट्रेनों को बहाल नहीं करने पर कड़े नीर्ने लेने की चतावनी दी गई है यात्री ट्रेनों को बंद कर देने से दक्षुन पूर्व मध्र रेलवे की बड़े हिस्से में लोगों की सामने समस्याएं खड़ी हो गई है प्रदेश की राजस्प और विलास्पूर के प्रभारी मंत्री जैसिंग अगरवाल ने इस सलसले में रेलवे की खबर ली विलास्पूर कलेक्टर सारान श्मित्तर की जरिये डियारेम को बुलाया गया कोरवा विकास समिती के प्रतिनीधी मंडल की उपस्तिती में जैसिंग अगरवाल ने जानना चाहा कि 36 गड़ एक्सप्रेस सहित दूसरी गाड़ियों को बंद कर देने से लोग सफर कैसे करेंगे चंतिन्टरवाला जब यह आया तो यह लोग मेरो फोन किये कि बोले विया उसको बंद कर दिये तो अब आप से बात की मैं निकल गया तो कॉरवाज उसका है तो मैं इनको बला बला आप लोग भी लोग से पर वागता लगते हैं क्योंगी मेरे बाप समिती है इस बात पर भी असहमती जताई गई कि कोईला गाड़े अलगतार चलती रहें और सवारी गाड़ियां ठप रहें बाई रोड़ी है और जाता है कोईला पूर इंदुश्कान में चत्रीजड़ से कॉर्भा से हम भी जानते हैं इस चीज़ को कोईला पहुंचाने के लिए पावर प्रांट बिजली चीए और कोईला पहुंचाने के लिए हम ठेने बंद कर गई है तो अच्छा बाग यह है इस मौकी पर यहाँ भी कह दिया गया कि रेल प्रमंधन यूही मनमानी करता रहेगा तो कोर्बा की लोगों को कटोर कदा मुठाना पड़ेगा राजस्व मंत्री ने बताया कि समस्या कोर्बा की ही नहीं बिलासपुर संभाग की बड़े हिस्से की है इसलिए इस सब्ता की अंतिम दिनों में जन प्रतनीधियों की साथ रेलवे बैठक करेंग इस बैठक में कोर्बा विकास समीती के संयोजक एमडी माखिजा संसयोजक श्रीकांत भुधिया किशोर शर्मा कमलेश यादव राकेश रिवास्तव ने भाग लेकर कोर्बा वच तीजगड के साथ रेलवे द्वारा किये जा रहे अन्याय को लेकर आक्रोश व्यक्त किया इस बैठक में राजा सुमंत्री जैसिंग अगरवाल के कठोर रुख को देखते हुए उमीद करना होगा कि लोगों की भारी परिशानी को देखते हुए बिलासपूर मंडल उच अधिकारियों को जानकारी भेजेगा और बीच का रास्ता निकालने के लिए उच इतकदम उ बूरो रिपोर्ट ग्रेंडेसियन न्यूज